और यहाँ पे कुछ ही सेकंड में मेरे ख्याल से आधा मिनट भी नहीं हुआ ढंग से और मुझे चार किल मिल जाती है बिल्कुल फ्री की।
I've been feeling down the cold
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक विराट new PUBG the mobile game play video में, जिसमें तुम्हारे भाई को ब्रिज कैंप करके पेलने की कोशिश की जाती है। ठीक है, अब ऐसा भी नहीं कि भैया वो जो बड़े और महँगे ब्रिज होते हैं ना, वहाँ पे कैंप नहीं यार, एक सस्ता मज़ाक होता है ब्रिज के नाम पे, वहाँ पे चार बंदे कैंप लगा के बैठे होते हैं। खैर, वो बहुत ही जल्द होने वाला है, लेकिन फ़िलहाल अपन लोग आ रखे हैं मिल्टी रेरी बेस। और यार आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सांप का चक्कर होगा यहाँ। अब ये बेचारा बंदा मेरे ख्याल से सीधा ज़मीन में लैंड करता है और इसकी सीधा पेटी बनती है।
बात कारी ये नॉक तेरा है शायद।
अब मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन जब गेम शुरू हो रहा होता है ना, और बंदों पे भैया ये कार 98 और शॉटगन वगैरह होती है यार, बहुत डर लगता है। मतलब देखो, स्टार्टिंग में हेलमेट वेस्ट के नाम पे कद्दू कुछ नहीं होता, और यार गलती से सर पे पड़ गई अगर ये चीजें तो सीधा पेटी बनते आपके टाइम नहीं लगने का। खैर यहाँ पे मुझे तीन किल ऐसी मिल चुकी है, बिल्कुल हलवे में मजाक में ले चुका हूं मैं तीन किल, और यहाँ पे बंदे एक दूसरे की पेटी बना रहे होते हैं। तो यार जाना तो पड़ेगा, मतलब बंदे आपस में लड़ रहे हैं, हम कैसे ना जाए वहां पे।
ओए इधर से आ रहा है पीछे से।
अब यहाँ पे मेरी हेल्थ इतनी कम है ना यार, ये होनी नहीं चाहिए। मतलब वो जो बंदा पीछे से एम सोलह ए चार चला रहा था, मुझे नहीं पता कैसे उसकी गोलियां दरवाजे के पीछे आने के बाद भी लगी। खैर ये तो बगैर अपडेट के गलत सीन थे यार, अपडेट आ चुका है तो हाँ गलत सीन चार गुना बढ़ेंगे अब। खैर यहाँ पे दो चार बंदे पेलने के बाद मैं देखता हूँ बाहर दो तीन बॉट लड़ रहे होते हैं। तो यार दिक्कत किधर आ रही है, मतलब फ्री की केडी और किल बढ़ रही है, तो यार मना नहीं करना चाहिए बॉट को कभी। बस दिक्कत तभी होती है जब यार इंटेंस फाइट चल रही हो, चौदह बंदे तुम पे रस कर रहे हैं और उसके बाद आपको पीछे से आके एक बॉट गोलियां पेलता है, बहुत दुख होता है उस टाइम। खैर यहाँ पे जितने भी बॉट होते हैं मैं उन्हें पेल देता हूँ और यार नीचे से फुटी स्टेप वगैरह आ रहे हैं, तो हाँ बंदे अंदर आने वाले होते हैं।
और यार मैं सही बता रहा हूँ, ये मिलिट्री आना ना बहुत बड़ी गलती हो जाती है कभी कभी तब जब दूसरी टीम में भैया कैंपर लोग भरे पड़े हों। आज ही की बात है, मैं यहाँ पे ये तीन सटोरी, ये जो बिल्डिंग होती है, यहाँ पे सारे बंदे पेल के वो जो बगल में क्या है यार, वो बड़ी सी बिल्डिंग लेफ़्ट साइड पे वहाँ जा रहा होता हूँ। और मैं मज़ाक नहीं कर रहा, पूरी स्क्वाड हाँ पूरी स्क्वाड झाड़ी में लेटी पड़ी होती है। और मुझे मतलब नोक भी नहीं होता यार, मैं मेरी सीधा ही पेटी बनती है वहाँ पे यार, चार लोग घेर के पेलते हैं। खैर, यहाँ पे अपन लोग पे हेलमेट के नाम पे कद्दू भी कुछ नहीं है और बाहर से दो चार बंदे रस कर रहे हैं तो हाँ मैं भी तैयार हो गया हूँ अपनी कार नाइनटी लेके और पेलने की कोशिश करता हूँ।
ही है। कोई अपने इसमें ही है। ओ
और यार यहाँ पे मुझे स्नाइपिंग करने तक नहीं देते लोग। मतलब यार ऐसी सस्ती स्नाइपिंग है, उसके ऊपर से ये लोग घर पे घुस चुके हैं। अब कब आए पता नहीं भाई, मैं तो मस्त था बिल्कुल। हेडशॉट देने की कोशिश कर रहा था जो कि लगा नहीं। उतने में पता चलता है कि भाई अपने ही बिल्डिंग में बंदे घुस चुके हैं। तो इन दो बंदों को पेलता हूँ, मुझे लगा था ये सामने वाले बंदे होंगे, है ना? लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये अलग टीम के बंदे होते हैं। तो ये दो ही बंदे बाकी होते हैं, इन दोनों की पेटी बन चुकी है, लेकिन अब सामने से पूरी स्क्वाड आ रही है। हाँ पूरे चार बंदे आगे। और इन लोगों को लगता है कि यार ये लोग थर्ड पार्टी करेंगे, है ना? लेकिन इन्हें क्या पता यार, मैं पहले ही पेटी बना चुका हूँ और मैं रेडी तैयार बैठा था कि ये लोग आए और मैं इनकी पेटी बनाऊँ। खैर, एक बंदे को नॉक कर दिया है तो यार उसे रिवाइव देने की कोशिश पक्का की जाएगी। अब जब तक बंदे दूर से रस कर रहे हो ना, गोलियाँ चला रहे हो, कद्दू भी डर नहीं लगता। लेकिन जब बंदे इतने पास आ जाए तो यार एक ही चीज़ होता है, नेट पे नेट। लेकिन मेरे ख्याल से इन लोगों पे नेट के नाम पे कद्दू भी कुछ नहीं है और इन पे बस समोक है जो कि ये सारे के सारे इस्तेमाल कर चुके हैं।
नाइस बहुत लो है वो।
Enemies ahead.
अब देखो इन लोगों ने समोक बहुत खतरनाक किया होता है है ना? लेकिन यार यहाँ पे मैं हलवा बनाने तो बैठा नहीं हूँ, बंदा रैंक के पीछे जा रहा होता है और मैं बोलता हूँ यार ऐसा तो नहीं होगा भैया, आपकी पेटी ही बनेगी।
ऊपर है बंदा अपने।
और मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन हर बार बॉडी शॉट लग रहा है। मतलब ठीक है यार, इस बार मैं समझ जाता हूँ कि भाई किस्मत इतनी तगड़ी नहीं चल रही है, क्योंकि एक भी अभी तक गलती से हेडशॉट नहीं लगा है। तो यहाँ पे मैंने मेरे ख्याल से दो बंदे नॉक किए थे, एक की तो पेटी बना दी, लेकिन एक बंदे को बचा लिया गया समोक वगैरह करके, है ना। और इनका एक बंदा ना हद से ज्यादा पास आ चुका होता है, मतलब इतना पास कि पूछो मत, पीछे आ चुका होता है वो।
ओए इधर से। नाइस। यही था वो एकम वाला ऊपर।
अब ये बंदा किधर से फ्लैंक वगैरह पेल के यहाँ पे आया था यार, मुझे कद्दू भी नहीं पता, लेकिन हाँ भाई खतरनाक फ्लैंक मारे थे बिल्कुल ही। लेकिन हमारे भाई देख लेते तो मैं धैड़ पैड नीचे जाता हूँ। पेटी अभी नहीं बनी है भाई की, लेकिन हाँ कोशिश जारी है पेटी बनाने की। और एक बंदा यहाँ नीचे भी बैठा पड़ा है, तो यार इसे भी देखना है। मतलब दिक्कत होती है यार, बंदे बिल्कुल पास आके दीवार पे चिपक जाते हैं, फिर पीक भी नहीं करते, तो दिक्कतें होती हैं। और नेट भी नहीं है मेरे पे। खैर मैं नीचे जाके उसे पेलने की कोशिश करता हूँ बिल्कुल। अब यहाँ पे इस स्क्वाड के तीन बंदों की पेटी बन गई है, लेकिन वो बंदा अभी भी बाकी है जिसके मैं हेडशॉट नहीं पेल पाया था, है ना। अब मुझे भी पता है वो कहीं ना कहीं आगे ठीपी पी या फिर सांप बन के बैठा है। मैं बोलता हूँ अपने टीममेट को, भैया सतर्क रह के खेलो क्योंकि पेटी बन सकती है, बंदा कैंपिंग कर रहा होगा। लेकिन हमारे भाई क्या करते हैं, अब खुद ही देखो, मतलब बिल्कुल अंधा लूट करने जाते हैं, बिल्कुल अंधा लूट।
लाल। ये था
अब मैं हमारे भाई से पूछता हूं कि आखिर क्यों, मैंने बोला भी था यार एक बंदा है उधर, उसके बाद भी ऐसी हरकत क्यों की गई। तो हमारे भाई कुछ ये बोलते हैं,
लूट इज़ इम्पोर्टेंट मैन.
बहुत ही बढ़िया भाई, मतलब पहले गलत सीन करो, उसके बाद जब मैं पूछूं कि क्यों किया गया, तब भैया अंग्रेजियां पेल दो ताकि मैं कद्दू कुछ ना समझ पाऊं। बहुत ही बढ़िया। और ये बंदा मतलब सांप भी बन रखा था और ठीपी भी, भी ले रहा था भाई, खतरनाक था ये बंदा। मतलब भाई ये जो छोटी सी नकली दीवार थी इसके पीछे लेट के टीपी भी, भी ले रहे थे हमारे भाई, और सांप तो बन ही रखे थे। खैर यहाँ पे मिलिट्री रेडी खाली हो चुका है, मतलब यार सांप का चक्कर मौत से टक्कर हो ही गए थे। गलत सीन, बंदे ने पेटी बनाई दी थी, लेकिन हाँ मैं जाता हूँ गन हटा के भगता हूँ भाई उस बंदे को पेलने के लिए, गन हटा के भगता हूँ और आखिरकार उसे टाइम पे पेल देता हूँ और रिवाइव वगैरह भी कर देता हूँ। खैर उसके बाद देखो कहाँ से कहाँ आना पड़ता है किल के लिए, ठीक है। कहाँ मिलिट्री रेडी मैप के नीचे कोने में उतरा था और अब देखो कहाँ पे आ चुका हूँ। जोर जाना पड़ रहा है, वो भी क्यों, क्योंकि फ्लेयर चली है और बाकी कहीं पे बंदे मुझे दिखे नहीं बिल्कुल।
यहाँ पे मैं पहले घंटों रुकता हूँ, ठीक है, मैं इंतज़ार करता हूँ कि यार बढ़िया टाइम आने पे पेलूँगा, ठीक है, और उसके बाद जब पेलता हूँ कुछ भी नहीं उखाड़ पाता मैं। मतलब यार अगर मैं सीधा आते ही स्प्रे वगैरह देता ना तो शायद एक बंदा नॉक हो जाता। खैर अब घुस के ही पेलना पड़ेगा।
नहीं बना।
और यहाँ पे हम दोनों अकेले बंदे नहीं हैं जो फ्लेयर देख के आए हैं, ठीक है, मतलब फ्लेयर चलती है ना भाई, दूर दूर न जाने कहाँ कहाँ से बंदे आते हैं। मतलब यार फ्लेयर को कतई शादी का खाना बना रखा है, कोई भी आके घुस जाएगा और मुँह मार के चल देगा। खैर यहाँ पे हम लोग भी वही करते तो अब क्या ही कर सकते हैं, जितने बंदे आए अपन के लिए उतना ही बढ़िया, क्योंकि उतनी ही ज्यादा किल मिलेगी या अपनी पेटी बन जाएगी। खैर यहाँ पे मुझे पीछे भी देखना होता है क्योंकि देखो पीछे गाड़ी गई है और मैं नहीं चाहता कि मैं आगे ठीपीपी ले रहा हूँ और कोई पीछे से आके गोलियाँ पेल दे। लेकिन यार आगे भी जाना पड़ेगा क्योंकि आगे बंदे थे और वो लोग किधर जाते हैं हमें कद्दू भी नहीं पता। तो देखो मैं गाड़ी उठाता हूं, एक चक्कर लगा के वापिस इधर आ जाता हूं और मुझे नहीं पता क्यों लेकिन मैं ये पेटियां चेक कर रहा होता हूं, है ना, क्या पता गलती से कुछ खतरनाक लूट मिल जाए। लेकिन यहाँ पे ये बंदे निहत्ते और नंगे ढीले होते तो हाँ कुछ भी नहीं मिलते। मैं गाड़ी उठाता हूँ और आगे की तरफ बढ़ता हूँ दोबारा। अब पहले मैं उसी जगह पे घंटों रुका पड़ा था, कोई भी नहीं आया, ठीक है, मैं यहां से हटके कहीं और जाता हूं, भाई बंदे आ जाते हैं।
नाइस वन
अब यहाँ पे मुझे अच्छे से पता है कि एक और बंदा जिंदा होना चाहिए, मतलब जिसे मैंने स्प्रे वगैरह दिया था वो ये तो नहीं था, अगर था तो भाई ये बहुत ही ज्यादा जल्दी चढ़ गया यहाँ पे, मुझे नहीं पता कैसे। और इनका ये बंदा फुल रफ्तार में भगने की कोशिश कर रहा होता है। अरे वो तो बहुत ही अच्छा हो गया भाई, मैं ऊपर चढ़ जाता हूँ, नहीं तो यार वो बंदा गायब हो जाता भाई, वो नहीं आता इसे बचाने। मतलब जितना तेज वो बंदा भग रहा था ना भाई, उतना तेज तो यार मैं फ्री का खाना मिलते हुए भी नहीं भगता, तो हाँ वो कद्दू भी नहीं आता इसे बचाने। खैर जो भी हो, इसकी पेटी बन गई, उसकी पेटी बन गई। अब एक गाड़ी भी आई थी, अब वो गाड़ी वाले किधर गए पता नहीं भाई, मतलब निकलना चाहता हूँ मैं यहाँ से। जोन भाई भी आ रहे होते हैं। और यार तैयार हो जाओ क्योंकि बहुत ही जल्द सस्ता वाला BRIDGE-CAMP देखने को मिलने वाला है, सस्ते BRIDGE-CAMP पे।
हाँ। क्या
और यहाँ पे ये लोग इस नदी किनारे कौन से नशे करने आए थे? यार मेरे समझ के पार है। मतलब यार कहीं पे भी फूक लो गत्ते, नदी किनारे ही क्यों आना है? खैर इनके तीन बंदों को मैं पेल देता हूँ, एक को तो यार पानी में ही पेल दिया, अब एक ही बंदा बाकी है तो हाँ धड़ पे रस करना पड़ेगा। और यहाँ पे कुछ ही सेकंड में मेरे ख्याल से आधा मिनट भी नहीं हुआ ढंग से और मुझे चार किल मिल जाती है बिल्कुल फ्री की। ठीक है, अब ये लोग क्या नशे करने आए थे ब्रिज के किनारे यार, मेरे समझ के पार है बिल्कुल। अब ये BRIDGE-CAMP था भी कि नहीं यार, अब तो मैं मैं ये भी नहीं समझ पा रहा हूँ। मतलब एक बंदा पानी के नीचे, ठीक है, दो तीन बंदे भैया इधर उधर अपनी मस्ती में ही घूम रहे हैं, एक बंदा पीक करके खड़ा है। मतलब जो भी था यार बहुत ही गलत था। तो हाँ भाई लोग यार, अगर आपने लाइक के बटन को नहीं पेला इस सस्ते BRIDGE-CAMP के लिए तो यार यही टाइम है, यही मौका है, पेल के रख दो लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो बिल्कुल ही। और हाँ यार देखो, अगर आप BRIDGE-CAMP करते ही हो तो मतलब ऐसे करना कि बंदों को पता ना हो BRIDGE-CAMP पे। मतलब यार देखो, मुझे पता था तो मैं क्यों पार करूंगा ब्रिज, है ना। अब दो चीज हो सकती है, या तो मैं बहुत ही ज्यादा सस्ते नशे में हूं और मैं बोलता हूं ऐसी की तैसी ले चलो ब्रिज के पार गाड़ी, लेकिन वैसा ज्यादातर बंदे करते नहीं। तो हाँ, अगर आप दिख जाते हो तो बंदे ब्रिज पार नहीं करेंगे और सिर्फ एक ही चीज होगी, वो है टाइम वेस्ट। मतलब वो वहां से नॉक करेंगे, आप यहां से नॉक करोगे, वो भी पार नहीं करेंगे, आप भी पार नहीं करोगे, और बाद में वो घूम के बोट से चले जाएंगे। तो हाँ यार देखो, BRIDGE-CAMP एक अकेली ऐसी चीज है जिसमें यार कैंपिंग चलती है बिल्कुल, मतलब नहीं तो कोई मतलब नहीं है। और देखो BRIDGE-CAMP का सबको पता होता है यार कि यार ब्रिज है आगे तो हो सकता है कैंप हो, तो हाँ बंदे चेक भी करते हैं। वहीं अगर आप सांप बने हो तो यार इतनी सारी झाड़ियां हैं, कौन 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 सी कौन सी झाड़ी चेक करेगा। इसलिए BRIDGE-CAMP में मेरे ख्याल से यार कैंप करना बगैर अपने आप को दिखाए ठीक है, क्योंकि यार सबको पता होता है कि भाई BRIDGE-CAMP करते हैं बंदे तो संभल के जाना होता है। लेकिन सांप सूप बनते हो तो यार वो तो गलत ही सीन है कतई, और उससे आपकी स्किल भी नहीं बढ़ती। मतलब BRIDGE-CAMP पे यार फाइट तो होती है कम से कम, सांप बने रहोगे यार कब कोई आएगा या ना आएगा किसको पता। खैर उसी के साथ रोजोक की पहाड़ी के बाद मैं इधर पे आ जाता हूँ और आगे बंदे होते हैं। और यहाँ पे पहुंचने में ना मैं बहुत देर कर देता हूँ। मतलब देखो आगे गाड़ी जली पड़ी है, बिल्कुल धुआं धुआं आग लग रखी है कतई। बंदा ओपन में भग रहा था, मतलब दो स्क्वाड लड़ चुकी हैं, पेटी पूटी बन चुकी है। तो यार जो भी बंदे बचे कुचे हैं उन्हें ही पेल के काम चलाना होगा। और वहां पे डिरॉप वगैरह भी हुआ है, तो हाँ यार बंदे गए होंगे बिल्कुल चौड़ में डिरॉप लूटने, और पेटी बनवा ली उन्होंने अपनी। खैर जो भी हो, यहाँ पे पता चलता है कि पीछे घरों की साइड ये जो महंगे बिल्डिंग होती है वहां से एक बंदा भग के ये जो सस्ता सैक है उसमें घुस चुका है। तो करना क्या है यार, मैं स्कोप खोलता हूँ और खड़ा हो जाता हूँ कि भाई बंदा कोई भगेगा और मैं उसके हेडशॉट चिपकाऊंगा, जो कि बिल्कुल भी नहीं होगा यहाँ पे। और यार इस मैच में न जाने क्या ही सीन चल रहे हैं, मतलब मेरे ख्याल से मैंने एक भी गलती से हेडशॉट नहीं पेला। तो हाँ यार किस्मत चल नहीं रही है, मतलब तुक्के लग नहीं रहे हैं, इसलिए हेडशॉट भी नहीं लग रहे हैं। खैर उस बंदे को एक बॉडी शॉट पेलता हूँ और वो जोर में नहीं है मेरे ख्याल से, तो वो भी भगता है वहां से। और बॉडी शॉट हेड शॉट तो बहुत दूर की बात है भाई, स्प्रे की एक भी गोली नहीं लगती, बच के भग जाता है वो।
ओ भाई कहाँ से? साउंड ही नहीं आया लॉल।
अब आपको मैच के एंड में कोई बंदा वीएसएस से पहले ना यार समझ जाओ वो खतरनाक बंदा है बिल्कुल। मतलब वीएसएस पूरे गेम भर चलाने के लिए जिगरा चाहिए होता है यार, मेरे से तो शायद ही ऐसा कभी हो पाएगा। मतलब यार गोली इतने नीचे जाती है क्या ही बताऊं। मतलब अगर आपको किसी बंदे के सर पे पेलना है ना गोली वीएसएस की, तो आपको बादलों में एम रखना होगा, सबको बादलों में खोलना पड़ेगा। ठीक है ये ज़्यादा हो गया, लेकिन हाँ यार गोलियां गंदा ही गिरती हैं बिल्कुल, तो दिक्कत हो जाती है यार बंदे पेलने में। खैर यहाँ पे दिख जाता है बंदा तो पेलते ही से जरा।
यही था दल्ला।
और हमारे भाई वीएसएस तो बहुत ही तगड़ा चला लेते, लेकिन यार नेट पे भाई चूक खा जाते हैं। मतलब बंदा अपनी ही चौड़ में ओपन में आ रखा है बिल्कुल, और पीक भी नहीं कर रहा है, सीधा नेट फेंकने की कोशिश। खैर उसको नॉक कर दिया, अब इसके जो भी बंदे बचे हैं उनकी बारी है।
मिनी वाला है वहाँ शायद पेड़
अब यहाँ पे मेरा ए डब्ल्यू एम उठाना सफल हो जाता है। मतलब देखो बॉडी शॉट पे बॉडी शॉट लगे थे पूरे गेम में, आखिर में आके दो बंदों को ए डब्ल्यू एम से ठिला दिया, तो यार इससे ज्यादा चाहिए नहीं मुझे कुछ। आज के लिए इतना ही बढ़िया है मेरे लिए।
मिनी वाला बैठ रहा है।
और इसी के साथ पीछे जो स्क्वाड बैठी होती है वो भी खत्म हो चुकी है, अब एक ही बंदा बाकी है। और यार इस बंदे से ज्यादा चौड़ ना शायद ही किसी में होगी। मतलब ये भाई अपनी चौड़ में होते, देखो यार क्या खतरनाक बंदा होता है ये, देखो आप बिल्कुल।
गाड़ी आ गई। भाई ये तो सीधे ही।
और यार वो जो पिक्चर थी ना जिसमें भैया गाड़ियां उड़ती रहती है, बंदे उड़ते रहते, वो फास्ट एंड फ्यूचर, अगर उस पिक्चर में अगली पिक्चर में इस बंदे को नहीं लिया तो मैं नहीं देख रहा भाई। मतलब कैसे नहीं ले सकता कोई इसे। बंदा आता है दूर से भाई गाड़ी उड़ा देता है, गाड़ी से कूद जाता है और अपनी ही चौड़ में भाई गोलियां चलाने लगते हैं। मतलब जितने भी मैच मैंने खेले ना, मेरे ख्याल से ये शायद पहला या दूसरा ऐसा मैच होगा शायद, जिसमें यार आखिरी बंदा सांप नहीं बना या कहीं कैंप नहीं कर रहा है, अपनी ही चौड़ में गाड़ी भगा रहा है भाई। मतलब यार इस बंदे के लिए एक लाइक तो बनता है यार तो हाँ जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मतलब जैसे ये बंदा गाड़ी को पेल के चला रहा था ना यार, आप लाइक के बटन को पेल दो, कतई नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार Subscribe करना मत भूलना, क्योंकि ये गलत सीन, ये गलत नशे, ये सस्ती कमेंट्री तुम्हारा भाई करता रहता है तो Subscribe करना मत भूलना। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने।